Bihar में अब अपराधियों के निशाने पर कारोबारी और पैसे वाले ही नहीं, बल्कि अब इनके निशाने पर सरकारी स्कूल के शिक्षक भी आ गए हैं। जी हां, ताजा मामला sitamarhi से जुड़ा है, जहां अपराधियों ने स्कूल पर पर्चा साट कर शिक्षकों से दो दो लाख रुपए की डिमांड की है और रंगदारी के पैसे नहीं देने पर अंजाम भुगतने के लिए तैयार रहने को कहा है। दरअसल बथनाहा प्रखंड क्षेत्र के सहियारा थाना क्षेत्र के उच्चतर माध्यमिक विद्यालय पुरनिया के विद्यालय भवन के मुख्य द्वार के पिलर पर रंगदारी की मांग का पर्चा साट कर बदमाशों ने सनसनी फैला दी है। स्कूल के हेडमास्टर जी अभिषेक शर्मा ने बताया कि शिक्षक और अन्य शिक्षकेतर कर्मचारी सोमवार की सुबह जब स्कूल पहुंचे तो मुख्य द्वार के चार पिलरों पर पर्चा सटा हुआ था। टीम नवाब गरीबों के मसीहा नामक अपराधी संगठन के द्वारा 2 सितंबर को 2 बजे तक दो लाख रुपए के सभी कर्मियों को देने को कहा गया। पैसे नहीं देने वाले कर्मियों और उनके परिवार को अंजाम भुगतने की चेतावनी भी दी गई। इस घटना के बाद स्कूल के शिक्षक और अन्य कर्मी दहशत में आ गए। घटना की जानकारी मिलते ही सरिया थाना क्षेत्र की पुलिस स्कूल पहुंची और धमकी वाले पर्चे को हटाया और परिसर में फेंके गए अन्य आठ पर्चे को जब्त कर लिया। हेडमास्टर ने स्थानीय थाना और उच्च अधिकारियों को आवेदन देकर मामले से अवगत कराया। पूरे मामले पर sitamarhi एसपी ने बताया कि मामले की जांच की जा रही है और दोषियों के खिलाफ सख्त एक्शन लिया जाएगा। तो बता दें आपको कि इससे आप अंदाजा लगा पा रहे होंगे कि अपराधियों के मंसूबे जो हैं वो किस कदर बढ़े हुए हैं और किस तरह दिन दहाड़े वो ऐसी चीज़ें कर जाते हैं, लेकिन उनके अंदर खौफ तक नहीं होती है। तो अब सवाल ये उठता है कि आखिर इन पर नकेल कैसे कसे जाएंगे, क्योंकि जिस तरह से ये लगातार कारोबारियों को निशाना बना रहे हैं, तो अब सरकारी स्कूल के शिक्षक भी इनके निशाने पर आ गए हैं, जो अब पर्चा चिपका कर शिक्षकों से दो दो लाख रुपए की डिमांड कर रहे हैं। साथ ही ये तक कह दिया है कि रंगदारी के पैसे नहीं देने पर अंजाम भुगतने के लिए तैयार रहने को कहा गया है। दरअसल अब इस बात की भनक स्थानीय थाने की पुलिस को लगी है। पूरे मामले पर sitamarhi एसपी ने बताया कि मामले की जांच की जा रही है और दोषियों के खिलाफ सख्त एक्शन लिया जाएगा। फिलहाल मामले में जांच जो है वो जारी है।